So guys, welcome to my tube channel और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IQ की तरफ से आने वाले निव अपकमिंग फोन के बारे में जो की है IQ New 9 Pro और वैसे मैं आपको बता दूँ कि इस से पहले जो IQ New 7 Pro लाँच हुआ था वो 2023 में सबसे बेस्ट फोन में से एक फोन था और अब IQ की तरफ से आपको नया फोन देखने को मिलने वाला है जो की है New 9 Pro और इस फोन की लाँचिंग जो है वा कन्फरम हो चुकी है ये फोन इंडिया में आपको 22 फरवरी को देखने को मिल जाएगा और वैसे तो ये फोन आलरेड़ी है वो आपको mid segment में देखने को मिलेगा तो आज हम इस वीडियो में इस फोन के full features की बात करेंगे और देखेंगे ये फोन इंडिया में किस price range में launch हो सकता है तो आप वीडियो का end तक जरूर देखेगा और वीडियो पसंद आए तो इसे चेंज जरूर देखने को मिलेगी बैक में आप देखेंगे तो leather finish देखने को मिलेगा dual strip color देखने को मिलेगा और वहीं बैक में आपको dual camera का setup भी देखने को मिलेगा with LED flashlight front में आप देखेंगे तो एक last display देखने को मिल जाएगी तो look wise phones काफी cool देखने को मिलेगा और in hand feeling जो होगी phone की काफी better देखने को मिलेगी वहीं अगर हम इस phone के display की बात करते हैं तो इस phone में आपको 6.78 inch का AMOLED display देखने को मिलेगा जिसमें 1.5 के resolution देखने को मिल जाएगी और up to 144 Hz तक की आपको refresh rate देखने को मिलेगी तो अगर आप video lover हैं या फिर content watching करते हैं तो display में आपको video quality काफी better देखने को मिलेगी वहीं इस display में आपको 1400 nits तक की peak brightness देखने को मिल जाएगी तो यहाँ पर brightness भी काफी better देखने को मिल जाएगी अगर हम इस phone के processor की बात करते हैं performance और speed आपको phone में काफी अच्छी देखने को मिलेगी अगर आप hardcore gaming भी करते हैं तो यहाँ पर आप gaming performance काफी अच्छे से देख सकते हैं साथ में आपको IQ की तरफ से Q1 chip का support भी देखने को मिलेगा जिससे आप इस phone में gaming performance काफी better कर पाएगे अगर हम इस phone के camera sections की बात करते हैं तो इस phone में आपको 50 megapixel का camera देखने को मिल जाएगा जिसमें Sony का sensor IMX 920 देखने को मिलेगा और वहीं आपको OS का support भी देखने को मिलेगा second camera आपको 8 megapixel का देखने को मिलेगा जो की ultra bit होगा तो यहाँ पर आप back camera से 8K video भी record कर सकते हैं 30 fps पर और 4K video रिकॉर्ड कर सकते हैं 60 fps पर no doubt यहाँ पर back camera काफी better दिया हुआ है क्योंकि यहाँ पर आपको Sony के sensor IMX 920 दिया हुआ साथ में OS का support है तो आप यहाँ पर काफी stable video graphie and photography कर पाएगे front camera में आपको 16 megapixel का selfie punch all cutout देखने को मिल जाएगा जिससे आप 1080p पे video record कर सकते हैं तो front camera से भी आप एक काफी decent सी photography and photography कर पाएगे अगर हम इस phone के battery sections की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको 5000 image की battery देखने को मिल जाएगे साथ में 120 watt का fast charging के support देखने को मिलेगा और fast charging support दिया हुआ है तो आप इस phone के battery को काफी जल्दी charge कर सकेंगे कुछ other features की बात करते हैं तो इस phone में आपको in-display fingerprint देखने को मिलेगा dual speaker type C देखने मिल जाएगा साथ में आपको android 14 के साथ यह phone देखने को मिलेगा और 3 साल तक को आपको security update भी देखने को मिलेगा और OS update देखने को मिल जाएगा साथ में आपको इस phone में 4D haptic का support देखने को मिल जाएगा NFC, Wi-Fi 7, Bluetooth version 5.3 देखने को मिल जाएगा साथ में इस phone में आपको IR blaster face unlock देखने को मिलेगा तो no doubt काफी जादा features आपको इस phone में देखने को मिलने वाले है और finally अगर हम इस phone की price की बात करते हैं तो यह phone आपको 35,000 से 40,000 तक की range में देखने को मिलने वाला है तो phone जो होगा वो performance की साथ-साथ आपको इस phone में camera performance काफी better देखने को मिलेगी और gaming lover के लिए यह phone काफी better होगा तो दोस्तों आप मुझे comment section में जरूँ बतेगे कि आपको यह phone कैसा लगा I hope आपको वीडियो पसंद आई हो और अगर वीडियो पसंद आई है तो उसे like जरूँ करिए और चैनल को subscribe कर दीजेगा मिलते हम आपसे next वीडियो में तब तक के लिए bye bye take care